प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबों का Satya Vachan बाइबल अध्ययन कार्यक्रम में स्वागत है। आशा है आप सब परमेश्वर के अनुग्रह से कुशल पूर्वक हैं। पिछले अध्ययन में हमने देखा कि मूसा परमेश्वर के द्वारा फिरौन के पास भेजा जाता है और वह फिरौन के सामने अपनी लाठी डालता है और वह सांप बन जाती है। दोस्तों, इस प्रकार से परमेश्वर का दास मूसा चमत्कार दिखाता है, लेकिन फिर भी फिरौन का हृदय कठोर रहता है। तब वह मिस्र में विपत्तियों को भेजता है, जिसका विस्तृत विवरण भी हमने देखा था। दोस्तों, आज हम इस अध्ययन में सातवें अध्याय के दूसरे वचन से आगे देखेंगे कि परमेश्वर कहते हैं कि मैं जो जो आज्ञा तुझे दूं तू वही कहना, और हारून भी फिरौन से केवल वही कहे। परमेश्वर के वचनों में जोड़ने और कम करने को परमेश्वर ने हमें मना किया है। तब मूसा और हारून फिरौन के महल में जाते हैं और उससे परमेश्वर की आज्ञा कह सुनाते हैं। तब फिरौन के कहने पर परमेश्वर की आज्ञा अनुसार वे उसे एक चमत्कार दिखाते हैं। जब हारून अपनी लाठी फिरौन के सामने डाल देता है तब वह अजगर बन जाती है। पर उसके उपरांत फिरौन के पंडित और टोन्हा करने वाले जितने तंत्र मंत्र थे वैसे ही करते हैं और उनकी लाठियां भी अजगर बन गईं। पर हम देखते हैं कि हारून की लाठी उन लाठियों को निगल जाती है। इस पर फिरौन का मन और कठोर हो जाता है और वह इस्राएलियों को जाने देने से इनकार करता है। दोस्तों, तब हम देखते हैं कि परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार पहली विपत्ति मिस्र पर डाली जाती है, जो नील नदी के जल का लोहू बनना है। मूसा अपनी लाठी नील नदी पर मारता है और हारून अपनी लाठी सभी नदी, तालाब और झीलों पर बढ़ाता है और सारे स्थानों का जल लोहू बन जाता है। तब फिरौन के जादूगर भी अपने तंत्र मंत्र से वैसा ही करते हैं और फिरौन का मन कठोर हो जाता है। तब आठवें अध्याय के आरंभ में हम पाते हैं कि परमेश्वर मेढकों की दूसरी विपत्ति भेजते हैं। दोस्तों, यह बहुत ही रोचक दृश्य रहा होगा जब हम परमेश्वर की सामर्थ को प्रत्यक्ष रूप से काम करते देखते हैं। तो आइए हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ते हैं और गहराई से इन पर मनन करते हैं।
हम निर्गमन की पुस्तक सात अध्याय उसके दो और तीन पद में पढ़ते हैं। लिखा है, जो जो आज्ञा मैं तुझे दूं वही तू कहना, और हारून उसे फिरौन से कहेगा, जिससे वह इस्राएलियों को अपने देश से निकल जाने दे। और मैं फिरौन के मन को कठोर कर दूंगा और अपने चिन्ह और चमत्कार मिस्र देश में बहुत से दिखाऊंगा। फिरौन का हृदय कठोर हुआ, इसका क्या अर्थ है? क्या परमेश्वर ने फिरौन के हृदय को कठोर किया? जी हाँ, परंतु इसने इस तरीके से किया। यदि फिरौन कोमल हृदय वाला होता तो एक भला पुरुष परमेश्वर की ओर फिरने की इच्छा करता और उसे खुशी होती कि मूसा इसराइल के संतानों को छुड़ाने के लिए आया है, क्योंकि फिरौन भी उन लोगों के लिए कुछ करने की इच्छा करता। तो क्या यह परमेश्वर की योजना थी कि इस अद्भुत फिरौन के हृदय को कठोर कर दिया गया? मित्रों, यदि आप इसी रीति से पढ़ते हैं तो आप इसे सही रीति से नहीं पढ़ रहे हैं। यह कठोरता का शब्द एक अलंकारिक या प्रतीकात्मक शब्द है जिसका अर्थ ऐंठना हो सकता है, जैसे एक रस्सी के साथ होती है। इसका मतलब यह हुआ कि परमेश्वर ने फिरौन के हृदय को ऐंठ दिया है और इसके अंदर जो कुछ भी है वह उसे निचोड़कर निकालने जा रहे हैं। वास्तव में परमेश्वर जो कुछ करना चाहते थे उसने फिरौन को बाध्य किया कि वह करे। मित्रों, फिरौन आजकल के कुछ राजनेताओं के जैसे ही था, जो बोलते कुछ हैं और करते कुछ हैं, अर्थात उनके कहने का मतलब कुछ और ही होता है। वे एक तरफ महसूस करते हैं और बोलते दूसरी तरफ से हैं। फिरौन इसराइल के संतान को नहीं जाने देना चाहता था, फिर भी वह एक उदार राजा के रूप में उपस्थित होना चाहता था। वह चाहता था कि सभी लोग सोचें कि वह एक उदार पुरुष है, परंतु इसराइली के मामले में वह कठोर था। इसलिए परमेश्वर फिरौन को कचहरी में लाने जा रहे हैं और उसे स्वीकार करवाने जा रहे हैं कि वह वास्तव में कैसा महसूस करता है। मित्रों, कुछ निश्चित लोग ऐसे हैं जिन्हें कचहरी ले जाना चाहिए। वे उसी काम को करेंगे जो वे पहले से ही करने के लिए सहमत हो चुके हैं। एक बार एक ठेकेदार ने कहा कि उसे एक व्यक्ति को कचहरी ले जाना पड़ा। इससे पहले कि वह ठेकेदार को आदर दे सके, उसने तब तक ठेका के कार्य को पूरा नहीं किया जब तक कि कानून ने उसे नहीं कहा। यहाँ पर परमेश्वर भी वही कार्य फिरौन के साथ कर रहे हैं। परमेश्वर फिरौन को कचहरी में लाकर उससे कहते हैं, तुम वो सब कुछ प्रकट करने जा रहे हो जो वास्तव में तुम्हारे हृदय में है। तुम एक बात को कहकर दूसरे काम को नहीं कर सकते हो। परमेश्वर इस विशेष कार्य के लिए फिरौन को बाध्य करने जा रहे हैं। इसी तरह से परमेश्वर हर एक व्यक्ति के साथ ऐसा ही करेंगे। जब कभी आप उसके उपस्थिति में आएंगे तब आप वही देखेंगे जो आप वास्तव में हैं। वहां पर कोई भी छलावा नहीं होगा, बल्कि हम में से कुछ लोगों के लिए यह डराने वाली बात है, है कि नहीं? आगे हम निर्गमन की पुस्तक सात अध्याय उसके चार और पांच पद में पढ़ते हैं, जहां पर लिखा है, तो भी फिरौन तुम्हारी न सुनेगा और मैं मिस्र देश पर अपना हाथ बढ़ाकर मिस्रियों को भारी दंड देकर अपनी सेना अर्थात अपनी इस्राएली प्रजा को मिस्र देश से निकाल लूंगा।
और जब मैं मिस्र पर हाथ बढ़ाकर इस्राएलियों को उनके बीच से निकालूँगा, तब मिस्री जान लेंगे कि मैं यहोवा हूँ। दूसरे शब्दों में फिरौन उस बात पर खड़ा रहेगा जो वह है। फिरौन जो है वह उसके प्रकट होने तक स्थिर रहेगा और इसराइल का प्रभु परमेश्वर भी उसे प्रकट करेगा कि वह कौन है। मिस्री लोग जानेंगे और इसराइलियों को पक्का करना पड़ेगा और मूसा और हारून दोष मुक्त किए जाएँगे, अर्थात धर्मी ठहराए जाएँगे। हम आगे पढ़ते हैं सात अध्याय के छह और सात पद में लिखा है, तब मूसा और हारून ने यहोवा की आज्ञा के अनुसार ही किया। और जब मूसा और हारून फिरौन से बात करने लगे, तब मूसा तो अस्सी वर्ष का था और हारून तिरासी वर्ष का था। मित्रों, हारून मूसा से तीन साल बड़ा था। हम आगे पढ़ते हैं सात अध्याय के आठ और नौ पद में लिखा है, फिर यहोवा ने मूसा और हारून से इस प्रकार कहा कि जब फिरौन तुमसे कहे कि अपने प्रमाण का कोई चमत्कार दिखाओ, तब तू हारून से कहना कि अपनी लाठी को लेकर फिरौन के सामने डाल दे कि वह अजगर बन जाए। फिरौन मूसा और हारून से पूछने जा रहे हैं, तुम्हारा प्रत्यय पत्र कहाँ है? तुम लोग मेरे पास आए हो और मेरे ऊपर अत्यधिक मांग रख रहे हो। अब तुम मुझे अपने अधिकार को दिखाओ। मित्रों, हारून की लाठी अधिकार का एक बिल्ला या बैज था। अब हम आगे देखते हैं मिस्र के जादूगर, जिसे हम निर्गमन सात अध्याय उसके दस पद में पढ़ते हैं। लिखा है, तब मूसा और हारून ने फिरौन के पास जाकर यहोवा की आज्ञा के अनुसार किया, और जब हारून ने अपनी लाठी को फिरौन और उसके कर्मचारियों के सामने डाल दिया, तब वह अजगर बन गया। इस पद में सांप शब्द को लेकर कुछ प्रश्न है, क्योंकि मिस्र के इतिहास में सांप के बहुत थोड़े वर्णन मिलते हैं। वास्तव में यहाँ पर जो शब्द आया है, इसका अभिप्राय मगरमच्छ से है। मूसा के दिनों में इस प्रकार के बहुत से जंतु वहाँ के तालाबों में और नील नदी में रहते थे, और वह लाठी एक मगरमच्छ में बदल गई। मित्रों, जब हम इन विपत्तियों के बारे में अध्ययन करते हैं तो आप पाएँगे कि परमेश्वर अपना कार्य यहाँ जंतु विज्ञान के राज्य से कर रहे हैं। वह यह है कि मिस्र के देवता या तो कोई जानवर या पक्षी या कीड़ा थे। पौलुस ने रोमियो की पत्री में इसके बारे में कहा है, जिसे हम रोमियो एक अध्याय उसके 22 और 23 पद में पढ़ते हैं। वे अपने आप को बुद्धिमान जताकर मूर्ख बन गए और अविनाशी परमेश्वर की महिमा को नाशमान मनुष्य और पक्षियों और चौपायों और रेंगने वाले जंतुओं की मूरत की समानता में बदल डाला। मित्रों, मिस्र के लोग बहुत सी चीजों को संकेत के द्वारा प्रकट करते थे। उन्होंने विचार के सार को ले लिया और वे उसे एक ठोस आकार में बना दिए। उनके पास दैवीता थी।
जो जीवन के हर चरण और रूप को दर्शाते थे। उन्होंने किसी चीज को नहीं छोड़ा। उन्होंने एक ईश्वर को बदलकर अनेक ईश्वरवाद बना दिया, जैसे कि सर वालिस वज ने कहा है। वे एक महान परमेश्वर के अस्तित्व पर विश्वास करते थे जो स्वयं से उत्पन्न, स्वयं अस्तित्व, सर्वशक्तिमान और अनंत काल है। दुर्भाग्यवश उन्हें लगा कि मानव जाति की नियति और कार्यों के प्रति चिंता करने वाला यह अस्तित्व बहुत ही महान और सामर्थी है। इसलिए उसने संसार को संभालने की ज़िम्मेदारी दे दी ताकि वे देवताओं और दुष्ट आत्माओं और अच्छे और बुरे आत्माओं के हाथों में जा पड़े। यही मिस्र के लोगों का विश्वास था। जब पौलुस एथेंस नगर में गया तो उसने इसी चीज़ को वहाँ भी पाया। उसने अनजाने ईश्वर के नाम से एक स्मारक को पाया। हम प्रेरितों के काम की पुस्तक उसके सत्रह अध्याय और तेईस पद में पढ़ते हैं, क्योंकि मैं फिरते हुए तुम्हारे पूजने के वस्तुओं को देख रहा था तो एक ऐसी वेदी भी पाई जिस पर लिखा था कि अनजाने ईश्वर के लिए, सो जिसे तुम बिना जाने पूछते हो मैं तुम्हें उसका समाचार सुनाता हूँ। मित्रों, यदि एक व्यक्ति जो इन सभी अलग-अलग देवताओं की उपासना करता है तो वह जीवित और सच्चे परमेश्वर को नहीं जान सकता। इसलिए इसराइल का प्रभु परमेश्वर मिस्र के देवताओं पर आक्रमण करते हैं और उन्हें यह दिखाने के लिए कि वह कौन है। मित्रों, इब्रानी भाषा का शब्द हैनीन का अनुवाद इस अध्याय में सांप किया गया है, जिसका अनुवाद बाइबल के अन्य स्थानों में कहीं पर भी सांप के रूप में नहीं किया गया है। यशायाह और यहेजकेल की पुस्तक में इसे पंख वाले अजगर या उग्र सांप से संबोधित किया गया है। वास्तव में इस शब्द का वास्तविक अर्थ शैतानियत से किया गया है, इसलिए संभवतः अनुवादकों ने इसका अनुवाद सांप शब्द से कर दिया। लेकिन इस कारण को ध्यान में न रखते हुए देखें तो सत्य यह है कि मिस्र के लोग मगरमच्छ की उपासना करते थे और इसका मिस्र के पूजन स्थल और धर्म में अच्छा पकड़ था। सेबाक बुराई का देवता था जिसका सिर मगरमच्छ का सा था। अपेपी सभी सौर देवताओं का चिरस्थायी प्रधान शत्रु था जो मगरमच्छ के रूप में प्रकट था। मिस्र के लोग जादुई रीतियों से जुड़े थे जिसका आयोजन थेब्स शहर के आमेन रा मंदिर में होता था। आपेपी अधोलोक के सबसे निम्नतम भाग में रहता था और प्रतिदिन सूर्य देवता रा को उगने से रोकता था। वह बिजलियाँ, गर्जन, आंधी तूफान, बवंडर और वर्षा का संचालन करता था और सूर्य की रोशनी को रोकने के लिए आकाश में बादल, कोहरे और अंधकार को लाता था। मिस्र के लोगों की कोशिश इस रीति रिवाज के द्वारा आपेपी को नाश या खत्म करना था। मिस्रियों द्वारा यह एक प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण पूजन था जिसके विरोध में परमेश्वर ने सबसे पहले एक विपत्ति भेजी। हारून की लाठी मगरमच्छ बन गई। हम निर्गमन की पुस्तक सात अध्याय की ग्यारह पद में पढ़ते हैं, तब फिरौन ने पंडितों और टोन्हा करने वालों को बुलवाया और मिस्र के जादूगरों ने आकर अपने अपने तंत्र मंत्र से वैसा ही किया। मिस्र के जादूगरों ने भी हारून की लाठी के चमत्कार का अनुसरण किया। शायद यह कहना उचित होगा कि उन्होंने उस चमत्कार का नकल किया। उन्होंने जो भी किया और जैसे भी किया, काफी अच्छा करके दिखाया। प्रेरित पौलुस के पास दूसरे तीमुथियुस की पुस्तक उसके तीन अध्याय के आठ पद में कुछ कहने के लिए है। लिखा है, और जैसे यन्नेस और यम्ब्रेस ने मूसा का विरोध किया था, वैसे ही ये भी सत्य का विरोध करते हैं। ये तो ऐसे मनुष्य हैं जिनकी बुद्धि भ्रष्ट हो गई है और वे विश्वास के विषय में निकम्मे हैं। मित्रों, इन जादूगरों ने जीवित और सच्चे परमेश्वर का विरोध किया। हम निर्गमन सात अध्याय उसके बारह और तेरह पद में आगे पढ़ते हैं। उन्होंने भी अपनी अपनी लाठी को डाल दिया और वे भी अजगर बन गए, पर हारून की लाठी उनकी लाठियों को निगल गई। परंतु फिरौन का मन और हठीला हो गया और यहोवा के वचन के अनुसार उसने मूसा और हारून की बातों को नहीं माना। मित्रों, मजेदार बात है कि मिस्री लोग मगरमच्छ की पूजा करते थे और हारून की लाठी ने उनके मगरमच्छों को निगल लिया। इससे फिरौन को प्रभावित हो जाना चाहिए था, परंतु ऐसा नहीं हुआ। फिरौन ने अपने हृदय को कठोर कर लिया और अपनी तय की हुई बातों पर अड़ा रहा। पहली विपत्ति, पानी का लहू बनना। हम निर्गमन सात अध्याय के चौदह से उन्नीस पद में पढ़ते हैं। तब यहोवा ने मूसा से कहा, फिरौन का मन कठोर हो गया है और वह इस प्रजा को जाने नहीं देता। इसलिए बिहान को फिरौन के पास जा, वह तो जल की ओर बाहर आएगा और जो लाठी सर्प बन गई थी उसको हाथ में लिए हुए नील नदी के तट पर उससे भेंट करने के लिए खड़ा रहना और उससे इस प्रकार कहना कि इब्रियों के परमेश्वर यहोवा ने मुझे यह कहने के लिए तेरे पास भेजा है कि मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे कि जिससे वे जंगल में मेरी उपासना करें, और अब तक तूने मेरा कहना नहीं माना। यहोवा यूँ कहता है, इससे तू जान लेगा कि मैं ही परमेश्वर हूँ। देख, मैं अपने हाथ की लाठी को नील नदी के जल पर मारूँगा और जल लोहू बन जाएगा, और जो मछलियाँ नील नदी में हैं वे मर जाएँगी और नील नदी बसाने लगेगी और नदी का पानी पीने के लिए मिस्रियों का जीना चाहेगा। फिर यहोवा ने मूसा से कहा, हारून से कह कि अपनी लाठी लेकर मिस्र देश से जितना जल है, अर्थात उसकी नदियाँ, नहरें, झीलें और पोखरे, सबके ऊपर अपना हाथ बढ़ा कि उनका जल लोहू बन जाए। और सारे मिस्र देश में काठ और पत्थर दोनों भांति के जल पात्रों में लोहू ही लोहू हो जाएगा। मिस्र की मूर्ति पूजन के लिए यह एक दूसरी प्रकार की विपत्ति है। पवित्र नील नदी लोहू में बदल गया। मिस्र के लोगों ने नील नदी को एक औरत के वक्ष वाला मोटा पुरुष हाथी के रूप में चित्रित किया, जो कि उपजाऊ और पालन पोषण करने वाली शक्ति को दिखाता है। नील नदी मिस्र के लोगों के लिए जीवन का लोहू था।
परंतु उनके जीवन का लहू होने के लिए इसमें पानी होना चाहिए। अब उस नदी का पानी सचमुच में लोहू बन गया है और वह नदी उनके लिए मृत्यु बन गया। मिस्र के लिए पहले जो आशीषें थी वही उनके लिए अब श्राप बन गई। यह परमेश्वर का न्याय है। हम निर्गमन सात अध्याय के 22 से 25 पद में पढ़ते हैं, तब मिस्र के जादूगरों ने भी अपने तंत्र मंत्रों से वैसा ही किया, तो भी फिरौन का मन हठीला हो गया और यहोवा के कहने के अनुसार उसने मूसा और हारून की न मानी। फिरौन ने इस पर भी ध्यान नहीं दिया और मुँह फेर के अपने घर में चला गया। और सब मिस्री लोग पीने के जल के लिए नील नदी के आसपास खोदने लगे, क्योंकि वे नदी का जल नहीं पी सकते थे। और जब यहोवा ने नील नदी को मारा था तब से सात दिन हो चुके थे। मित्रों, यह विपत्ति सात दिनों तक बना रहा। फिरौन ने फिर भी नहीं माना कि इसमें परमेश्वर का हाथ था, क्योंकि उसके जादूगर भी उन विपत्तियों की नकल कर सकते थे। यह एक बहुत ही आश्चर्यजनक बात है। मित्रों, यह स्पष्ट रूप से शैतान के शक्ति का एक प्रकटीकरण था, परंतु वे फिर से लोह और शुद्ध पानी बनाने में असमर्थ हो गए थे। मित्रों, यहाँ पर अध्याय सात समाप्त होता है और हम अपने अध्ययन को अध्याय आठ से जारी रखेंगे। इसमें हम देखेंगे कि मिस्र मेंढकों की महामारी से भर गया और फिरौन फिर से अपने हृदय को कठोर करता है और मिस्र कुटकियों की महामारी से पीड़ित था। परमेश्वर फिरौन के घमंड को तोड़ता है और मिस्र डांसों के झुंड के द्वारा आक्रमण किया गया। संभवतः पवित्र मृग और मूसा परमेश्वर के साथ अपने नजदीकी संबंध को बातचीत के लिए उपयोग करता है। हम टिप्पणी के तौर पर देखते हैं कि मिस्र देश में विपत्तियाँ आती रही। परमेश्वर अपने आक्रमण का निर्देश उन लोगों के विरोध में देते हैं जो मूर्ति पूजा में डूबे हुए थे। दूसरी विपत्ति मेंढक हेका के द्वारा प्रस्तुत किए जाते थे, जो मेंढक के सिर वाली एक देवी थी और हापी एक मेंढक को पकड़े हुए चित्रित किया गया है, जिसके मुख से आहार की धारा बहती थी। यह नील नदी के ईश्वर और मेंढक देवी के घनिष्ठ संबंध को दर्शाता है, जो सबसे पुरानी देवियों की माता थी। वह उपज देने वाली और पुनर्जन्म की देवी थी और प्रसाविका की संरक्षिका थी। मिस्र की एक तस्वीर यह दिखाती है कि हेका मंत्र का पाठ ओसिरिस के पुनरुत्थान को प्रभावित करने के लिए कर रही है और एक चित्र दिखाती है कि वह रानी के सामने घुटने टेकी है और हत्सेपसेत के जन्म के समय देख रेख कर रही है। हम निर्गमन आठ अध्याय के एक से पाँच पद में पढ़ते हैं। और तब यहोवा ने फिर मूसा से कहा, फिरौन के पास जाकर कह, यहोवा तुझसे इस प्रकार कहता है कि मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे, जिससे वे मेरी उपासना करें। और यदि उन्हें जाने न देगा तो सुन, मैं मेंढक भेजकर तेरे सारे देश को हानि पहुँचाने वाला हूँ, और नील नदी मेंढकों से भर जाएगी, और वे जो तेरे भवन में हैं, तेरे बिछौने पर और तेरे कर्मचारियों के घरों में और तेरी प्रजा पर, वरन तेरे तंदूरों और कठौतियों में भी चढ़ जाएँगे।
और तुझ पर और तेरी प्रजा और तेरे कर्मचारियों सभी पर मेंढक चढ़ जाएँगे। फिर यहोवा ने मूसा को आज्ञा दी कि हारून से कह दे कि नदियों, नहरों और झीलों के ऊपर लाठी के साथ अपना हाथ बढ़ाकर मेंढकों को मिस्र देश पर चढ़ा ले आए। मित्रों, मेंढक सब तरफ थे, मिस्रियों के बिस्तर में, रसोई घर में, घर के प्रत्येक कमरे में और खाना बनाने वाले बर्तन में भी। जब वे लोग चलते तो मेंढकों के ऊपर चलते और जब वे बैठते तो मेंढकों के ऊपर बैठते थे। यह बहुत ही गंभीर स्थिति थी। एक मेंढक कुछ नहीं कर सकता था, परंतु बहुत सारे मेंढकों ने बहुत बड़ी मुसीबत पैदा कर दी थी। और हाँ, वे पवित्र थे, इसलिए लोग उसे मार भी नहीं सकते थे, क्योंकि वे लोग मेंढकों को पूजते थे। मित्रों, आज भी बहुत से लोग हैं जो सत्य से हटकर मिस्रियों की तरह अंधेरे में हैं। आज मुझे और आपको भी उस परमेश्वर को जानने की जरूरत है जो मेंढक भेज सकता है और उसे नाश भी कर सकता है। हमें आज सृष्टिकर्ता को पहचानना है जो हम सबका परमेश्वर है। लेकिन क्या आज मैं और आप सच्चे परमेश्वर को पा गए हैं या अंधेरे में ही अपने जीवन को बिता रहे हैं? मित्रों, यह तो सच है कि इस संसार का रचने वाला एक है और वह चाहता है कि सारी सृष्टि उसकी उपासना एवं आराधना करे, क्योंकि वह अपनी सृष्टि से प्रेम करता है और नहीं चाहता कि कोई भी प्राणी नरक लोक में जाए या नाश हो। इसलिए उसने मिस्र के लोगों के बीच में चेतावनी स्वरूप विपत्तियाँ भेजी ताकि वे लोग जान लें कि यहोवा ही परमेश्वर है। लेकिन उन्होंने उसे स्वीकार करना नहीं चाहा, जबकि उन्होंने अपनी आँखों से बड़े-बड़े चमत्कारों को होते हुए देखा, फिर भी वे अपनी ही बातों पर अड़े रहे, झूठी आस्था से अपने को तसल्ली देते रहे, जबकि उनका सब कुछ नष्ट हो रहा था। मित्रों, आज भी हमारे बीच में ऐसे कई लोग हैं जो बिना किसी जानकारी के किसी व्यक्ति या रीति रिवाज का अनुसरण करते हैं। क्या ही अच्छा होता कि आज हम उस सच्चाई को जानते। मैं आपको बता दूँ कि मनुष्य को बचाने के लिए स्वयं प्रभु यीशु मसीह इस पृथ्वी पर मनुष्य बनकर आए, ताकि सारे मानव जाति के पापों के बदले में एक बार पवित्र बलि चढ़ जाए, क्योंकि पाप से छुटकारे के लिए पवित्र लोह की आवश्यकता थी और उसे प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस पर चढ़कर मृत्यु के द्वारा पूरा कर दिया और तीसरे दिन मृतकों में से जी भी उठा। वह आज भी जीवित है और आपके पापों को क्षमा करने और आपके जीवन में शांति और आनंद देने की क्षमता रखता है।
दोस्तों, अध्ययन के आरंभ में ही हम पाते हैं कि परमेश्वर कहते हैं कि मैं फिरौन के मन को कठोर कर दूँगा। इसका अर्थ निकलता है कि परमेश्वर उसको उसके मनमानी करने के लिए छोड़ देते या विवश कर देते हैं, जिससे कि जो कुछ उसके हृदय में है वो वही करे। और उसने परमेश्वर की आज्ञा को फिर से टाल दिया।
मित्रों, बहुधा हम भी ऐसा ही करते हैं। जब हमें स्वतंत्रता मिल जाती है तो हमारा मन बहुत सी बातों में परमेश्वर की आज्ञाओं का उल्लंघन करने लगता है। यह हमारे लिए एक परीक्षा का समय होता है कि हम यह प्रकट करें कि हमारे हृदय में क्या भाव है, क्या विचार है। व्यवस्था विवरण आठवें अध्याय के दूसरे वचन में लिखा है कि वह तेरी परीक्षा करके यह जान ले कि तेरे मन में क्या-क्या है। दोस्तों, जब हारून की लाठी अजगर बन गई और साथ में फिरौन के जादूगरों ने भी अजगर बना दिया, तब परमेश्वर की सामर्थ प्रबल हुई और उसने सबों को निगल लिया। शैतान चमत्कार कर सकता है, पर उसकी सीमा है और वह परमेश्वर से कभी बड़ा नहीं हो सकता। पहली विपत्ति में जब परमेश्वर ने नील नदी और सभी जलाशयों के पानी को लोहू बना दिया, यह विपत्ति मिस्र के देवता हापी के विरुद्ध थी, जिसकी सारे मिस्रवासी पूजा करते थे। यह नदी ओसेरस देवता के लिए पवित्र थी, जो कि स्तन वाले एक मोटे पुरुष की प्रतिमा के रूप में पूजा जाता था। उनका मानना था कि यह देवता ही उन्हें जीवन देता है, जिसे परमेश्वर ने लोहू में बदलकर प्रकट कर दिया कि जीवन देने वाला केवल परमेश्वर यहोवा ही है। दोस्तों, यह देखने वाली बात है कि परमेश्वर ने पुनः सात दिन के बाद उस लोहू को जल में बदल दिया, पर वे जादूगर ऐसा नहीं कर सके। दोस्तों, फिर हम पाते हैं कि दूसरी विपत्ति में मेढकों की थी, जो कि उनकी देवी हेका की थी। यह देवी मेढक के सिर वाली देवी थी, जो देवियों की माता थी। वह उपज और पुनर्जन्म देने वाली मानी जाती थी। दोस्तों, मिस्रियों का मानना था कि ये देवी और देवता उन्हें जीवन, उपज, पुनर्जन्म, समृद्धि प्रदान करते हैं। पर बाइबल बताती है कि परमेश्वर ही है जो अपनी आशीषें और दया सभी विश्वासियों और अविश्वासियों पर प्रकट करता है। हम परमेश्वर के कामों का श्रेय शैतान को नहीं दे सकते। आज संसार में कितने मनुष्य परमेश्वर की सुरक्षा और उपकारों का श्रेय देवी और देवताओं को देते हैं। क्या यह परमेश्वर को दुखी नहीं करेगा? यदि हमारी संतान अपने माता-पिता का श्रेय दूसरे लोगों को दें तो हमें कैसा महसूस होगा? हमारा परमेश्वर भी हमसे यह चाहता है कि हम परमेश्वर का आदर उसे प्रदान करें। दोस्तों, आइए प्रार्थना करें कि हम परमेश्वर को सारा आदर और सम्मान दें जिसके वह योग्य है। आइए प्रार्थना के साथ इस अध्ययन को समाप्त करें।
हमारे जीवित सामर्थ्य पिता, हम धन्यवाद देते हैं प्रभु कि आपने हमारे जीवन में अद्भुत कार्य किया है। आपने हमारे जीवन में प्रभु बड़े-बड़े चमत्कार किए हैं और सबसे बड़ा चमत्कार यह है प्रभु कि आपने हमारे पापों को मिटा दिया और उसे प्रभु यीशु क्रिस्ट के ऊपर उस क्रूस पर लाद दिया। प्रभु, आपके उपकारों का हम बदला कभी नहीं चुका सकते, लेकिन प्रभु हम आपको आदर और महिमा उसके लिए दे सकते हैं। हमारी सहायता करें, हमारे सभी दर्शकों की सहायता करें कि हम जो आदर और सम्मान प्रभु आपका है वो आपको दें, जो महिमा के योग्य आप हैं वो हम आपको दें। प्रार्थना करते प्रभु हमारी सहायता करें कि हम ऐसा ही करने पाएं कि हम आपको महिमा और आदर प्रदान करते रहें। हमारे सभी दर्शकों को आपके पवित्र और सुरक्षित हाथों में सौंपते हुए, इस अध्ययन के लिए धन्यवाद देते हुए, इस विनती को हमारे प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से मांगते हैं, आमीन। आप सबों को जय मसीह की।
आवाज उठाएँगे हम, साज बजाएँगे, है यीशु महान अपना, ये गीत सुनाएँगे। आवाज उठाएँगे। संसार की सुंदरता में है रूप तो तेरा ही, इन चाँद सितारों में है अक्स तो तेरा ही।
महिमा की तेरी बातें हम सबको बताएंगे, है यीशु महान अपना, ये गीत सुनाएंगे।
हमारा आज का कार्यक्रम आपको कैसा लगा हमें अवश्य बताएं। हमारा फोन नंबर है नौ एक नौ आठ दो एक शून्य शून्य एक आठ और दूसरा नंबर है नौ छः पाँच एक चार तीन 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 नौ सात। यदि आप चाहें तो हमें मिस कॉल भी दे सकते हैं। इसके लिए हमारा नंबर है zero four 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 nine zero eight one two four six. अगर आप ईमेल करना चाहें तो हमारा ईमेल आईडी है Hindi T T B at the rate radio eight eight two dot com. पत्र व्यवहार के लिए हमारा पता है T W R India, post box number तीन एक सात, लखनऊ दो दो छः शून्य शून्य एक। यूट्यूब और Facebook पेज पर भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। उसके लिए आप TWR India Hindi के द्वारा जुड़ें।